नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक और वीडियो में आपकी स्वागत है। क्लास टेंथ की NCERT History किताब चल रही है, चैप्टर नंबर थ्री के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, जहां पे पिछली बार इस वीडियो खत्म किया था उसके बाद से शुरू कर रहे हैं। लेट नाइनटीन सेंचुरी की कॉलोनियलिज्म के बारे में हम लोग बात करेंगे। अगर आप बात करो लेट नाइनटीन सेंचुरी की, तो ये वो समय था जब ट्रेड बहुत तेजी से फ्लोरिश हो रहा था और मार्केट्स पूरी दुनिया में बहुत तेजी से एक्सपेंड हो रहे थे, नए नए मार्केट्स खुल रहे थे, कहीं ना कहीं आबादी दुनिया भर की बढ़ रही थी। लेकिन आप देखोगे कि इस समय पे कुछ कंट्रीज ऐसी थी जहां पे ट्रेड एक्सपेंड हो रहा था, प्रॉस्पेरिटी बढ़ रही थी, लोगों के रहने के जो तौर तरीके थे, जो स्टैंडर्ड्स थे वो बढ़ रहे थे। लेकिन कुछ कंट्रीज के लिए बहुत काला समय था। कुछ कंट्रीज यहाँ पे गुलाम बन रही थी। एक डार्केट साइड, डार्कर साइड था इस प्रोसेस का। आप देखोगे कि दुनिया के बहुत से हिस्सों में कुछ जगहों पे जब ट्रेड का एक्सपेंशन हुआ तो इसकी बहुत क्लोजर रिलेशनशिप थी इकोनॉमी के साथ। तो कुछ जगहों पे लोगों की फ्रीडम्स जारी थी, उनकी आज़ादी जारी थी, उनके लाइवलीहुड जारी थी। तो कुछ लोग अमीर हो रहे थे, कुछ लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड्स अच्छे हो रहे थे और कुछ लोग और गरीब होते जा रहे थे, उनकी फ्रीडम कम होती जा रही थी। जो लेट नाइनटीन सेंचुरी यूरोपियन कॉन्क्वेस्ट हुई, दुनिया भर में यूरोपियन पावर्स पहुंची, उन्होंने कंट्रीज को कॉलोनाइज किया, उसके बहुत पेनफुल इकोनॉमिक, सोशल और इकोलॉजिकल चेंजेस देखने को मिलेंगे। कॉलोनाइज सोसाइटीज निकल के आएंगी जहां पे गुलाम्स इन कॉलोनाइज्ड मतलब कॉलोनाइज करने वाली कंट्रीज के अंदर रहेंगे। इसमें सिर्फ India नहीं है, पूरा का पूरा Africa एक समय पे गुलाम था। अगर आप यहाँ पे इस Africa का मैप देखो तो जितना आप कह सकते हो पीले कलर का इलाका है वो ब्रिटिश ऑक्यूपेशन में था, जितना नीले कलर में वो फ्रेंच में, जितना आपको थोड़ा पिंकिश दिख रहा है वो जर्मन में, ठीक है, थोड़ा सा आप कह लीजिए कि dark green, sorry light green Italian है, डार्क ग्रीन ब्रिटिश डोमिनियन है। तो आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट पूरे के पूरे Africa के ऊपर इन कॉलोनियल पावर्स ने कब्जा कर रखा है। और अगर आप इनकी बाउंड्रीज को देखोगे तो कुछ बाउंड्रीज बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में नजर आएंगी, जैसे कि रियो डी ओरियो और फ्रेंच सूडान के बीच में बाउंड्री देखिए बिल्कुल स्ट्रेट है। इधर लिबिया और इजिप्ट के बीच की बाउंड्री देखिए बिल्कुल स्ट्रेट है, अल्जीरिया और फ्रेंच सूडान के बीच की बाउंड्री बिल्कुल स्ट्रेट है। तो ये जो स्ट्रेट बाउंड्रीज थी, ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने रूलर से खींच रखी हो, स्केल से बाउंड्री खींच रखी हो। असल में जब ये colonial powers, European powers Africa में पहुंची तो पूरे Africa में उन्होंने अपनी धाक जमाई और कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट पूरे Africa को इन्होंने कब्जा लिया। तो ये Africa के हिस्से को आपस में बांटने के लिए 1885 में जो बड़ी-बड़ी यूरोपियन पार्टीज थी ये बर्लिन में मिली भी, और किस तरीके से Africa की टेरिटरीज को अपने आप में बांटेंगे, कैसे इनको लूटेंगे, इसके ऊपर ये लोग बैठ के प्लान भी बनाते थे। ब्रिटेन और फ्रांस ने कहीं ना कहीं लेट नाइनटीन सेंचुरी में Africa में बहुत से इलाका जीता। बेल्जियम और जर्मनी भी अब कॉलोनियल पावर्स बन गई थी, इनके पास भी ठीक ठाक एरिया कंट्रोल में था। लेट एटीन नाइन्टीज आते आते यूएस ने भी बहुत सी कॉलोनीज जीती, काफ़ी सारी कॉलोनीज जो कि पहले स्पेन ने हथिया के रखी थी वो अब यूएस ने हथिया ली। और अब कहीं ना कहीं इस प्रकार के कॉलोनियलिज्म का बहुत गंदा इफेक्ट देखने को मिला, बहुत डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट देखने को मिला। इस डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट को देखने से पहले भैया वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, मेरे इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, बिल्कुल कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हो। मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, आपको अलग अलग टॉपिक्स पे, चाहे पॉलिटी की लक्ष्मीकांत हो, स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री हो, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स हो या सतीश चंद्रा की मिडल हिस्ट्री हो, सब पे वीडियोस मिल जाएंगी। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी की अलग प्लेलिस्ट है, NCERT 6 से 12 में बना रहा हूँ, कुछ बन गई कुछ बनना बाकी है, लगातार बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आपको इन सब वीडियो से मदद मिल रही है, तो आप ज्वाइन बटन दबा सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, मैसेजेस, वीडियोस, आपके मैसेजेस का जवाब देके आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। इस लेक्चर की नोटिफिकेशन, मेरे बाकी करंट अफेयर्स के लेक्चर्स की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। यूट्यूब सारे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन नहीं भेजते हैं। यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन है सर हेनरी मॉर्टन स्टैनले का, सेंट्रल Africa में। ये सर हेनरी मॉर्टन स्टैनले आपको नजर आ रहे हैं। Sir Henry Morton Stanley local Africans के साथ कुछ ढूंढते हुए यहाँ नजर आ रहे हैं। एक्चुअली में मिस्टर स्टैनली एक जर्नलिस्ट थे, एक एक्सप्लोरर थे, और इनको न्यूयॉर्क हेरल्ड के थ्रू, जो कि उस समय का एक बहुत बड़ा पब्लिकेशन था, भेजा गया था लिविंगस्टन को ढूंढने के लिए। लिविंगस्टन एक क्रिश्चियन मिशनरी थे, यानी क्रिश्चियन धर्म के प्रचार प्रसार के लिए निकले थे, और एक्सप्लोरर थे जो कि Africa में काफी सालों से रह रहे थे। अब चूंकि सर हेनरी मॉर्टन स्टेनले ये लिविंगस्टन को ढूंढने के लिए निकले थे और कहीं ना कहीं एक रिप्रेजेंटेटिव थे कोलोनाइजर्स के, मतलब कि पहले कोलोनाइजर्स जिन जगहों में घुसना चाहते हैं उन जगहों की सर्वे करने के लिए, उनके फॉरेस्ट रिसोर्सेज को एसेस करने के लिए कुछ लोगों को भेजते थे। तो ज़्यादातर जर्नलिस्ट इस प्रकार के भेजे जाते थे और ये जर्नलिस्ट अकेले नहीं घूम सकते, ऑब्वियसली बात है, इनको बैकअप की जरूरत है। तो मिस्टर स्टैनले ने बहुत सारे आर्म्स इकट्ठे किए, लोकल हंटर्स को मोबिलाइज किया, वॉरियर्स और लेबरर्स को ढूंढा। फिर जब ये खोज में निकलेंगे तो रास्ते में बहुत सारे लोकल ट्राइब्स से इनकी लड़ाई होगी, अफ्रीकन टेरेंस को ये ढूंढेंगे, अलग अलग रीजन्स को ये मैप करेंगे, और इसके दम पे ही कोलोनाइजर्स ने जब ऐसे बहुत से एक्सप्लोरेशंस किए, Africa को ये कॉलोनाइज कर पाए। क्योंकि किसी भी इलाके को अपना गुलाम बनाने से पहले, उस पर कब्जा करने से पहले उसके ज्योग्राफिकल फीचर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये जो ज्योग्राफिकल फीचर्स ढूंढने के लिए जो एक्सप्लोरेशन कराए जाते थे जर्नलिस्ट के द्वारा, ये कोई इनोसेंट सर्च नहीं थी, ये सोची समझी साजिश थी इन इलाकों पे कब्जा करने की। अब बात करते हैं रिंडर पेस्ट की, जिसको आप बोलते हो कैटल प्लेग। Africa में 1890 में बहुत तेजी से एक डिजीज फैला जिसका नाम था कैटल प्लेग, इसको रिंडर पेस्ट भी बोला जाता है। और कहीं ना कहीं इसकी लोगों की लाइवलीहुड पे, लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी पे इसका बहुत तगड़ा इंपैक्ट आया। आप सोचिए, ये एक ऐसा डिजीज था जो कि कैटल को अफेक्ट करता था, ओके, और एक ऐसा डिजीज जो कैटल को अफेक्ट कर सकता है वो इंसानों की जिंदगी पे इस हद तक अफेक्ट डालेगा, ये उस समय पे को सोचा नहीं था।
आप सोचिए दोस्तों, यूरोप के इंपीरियल इम्पैक्ट को अगर कोलोनाइज सोसाइटीज पे समझना है तो आप इस बात से समझिए कि एक छोटा सा डिजीज जो कैटल्स को अफेक्ट करता था उसने हजारों लोगों के फॉर्च्यून्स को हिला दिया। क्यों हिला दिया? क्योंकि ये जो कैटल प्लेग था ये यूरोपियंस अपने साथ लेके आए थे। पहले Africa में ऐसी कोई भी बीमारी नहीं थी कैटल्स के बीच में। जब ये यूरोपियंस अपने इलाकों से कैटल डिजीज लेके आए, कहीं ना कहीं इन्होंने इस बीमारी को पूरे के पूरे Africa में फैला दिया। अब Africa के बारे में यहाँ पे कुछ बेसिक जानकारी देखते हैं। देखिए, Africa में लैंड इलाका कोई कम तो है नहीं, बहुत ज़्यादा लैंड इलाका है और उस समय पे Africa की आबादी बहुत कम हुआ करती थी। अगर आप बात करो तो सेंचुरीज तक Africa में ना लैंड की कमी थी ना ही लाइफ स्टॉक की कमी थी, और लैंड और लाइफ स्टॉक के दम पे Africa के लोग बहुत आराम की ज़िंदगी जी रहे थे, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी। आप देखोगे उस समय की सोसाइटी में जब ये कॉलोनाइजर्स अलग-अलग इलाके को ऊपर कब्जा करने को घूम रहे थे, अफ्रीकन सोसाइटी में एक ट्रेंड था, कोई भी नौकरी नहीं करता था, बहुत कम लोग नौकरी करते थे, सबके पास ज़मीनें थी, सबके पास कैटल थे, ज़मीनें बहुत ज़्यादा थी, कैटल बहुत ज़्यादा थे, लोग उस हिसाब से कम थे। तो किसी के पास भी थोड़ी बहुत ज़मीन और कैटल हो तो उसको नौकरी करने की ज़रूरत नहीं थी। कंज्यूमर गुड्स का और मॉडर्नाइजेशन का ज़माना Africa में आया नहीं था। तो किसी भी अफ्रीकन के पास ठीक ठाक लैंड है या लाइव स्टॉक है, वो आराम से अपनी ज़िंदगी काट सकता है, उसको नौकरी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अब आप देखिए यहाँ पे एंट्री होगी यूरोपियंस की। नाइनटीन सेंचुरी में यूरोपियंस Africa है, Africa में बहुत सारे vast resources of land and minerals थे और ये बात यूरोपियंस को पता थी। यूरोपियंस चाहते थे कि Africa में वो प्लांटेशन स्टेप सेटअप करें, माइन सेटअप करें, क्रॉप्स और मिनरल्स को पैदा करें, और ये क्रॉप्स और मिनरल्स ऑब्वियसली बात है अफ्रीकन के लिए तो पैदा करने की नहीं, इनको यूरोप एक्सपोर्ट करना था इन सब चीज़ों को। तो Africa के नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए इन यूरोपियंस के पास कैपिटल तो था, पैसा तो था, लेकिन लेबर नहीं था। लेबर तो लोकली हायर करना पड़ेगा ना। अब परेशानी, अभी Africa में कोई वेज के लिए काम करता नहीं। Africa में अच्छी खासी ज़मीन है, अच्छा खासा कैटल है, लोग उस कैटल और उस ज़मीन पे काम करके अपनी लिविंग अर्न कर लेते हैं। किसी प्रकार की कंज्यूमर गुड्स की उनको ज़रूरत थी नहीं, ठीक ठाक पैसा उनके पास आ रहा है, नौकरी कोई करता नहीं था। तो अब Africa के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए और Africa की मिनरल्स को खोदने के लिए लेबर कहाँ से लाओगे? तो लेबर को रिक्रूट करना है और लेबर मिल नहीं रहा Africa में, तो यूरोपियंस यहाँ पे फंस गए। और उसके बाद देखिए अब यहाँ पे एम्प्लॉयर्स ने बहुत अलग अलग प्रकार के मेथड्स ढूंढे लेबर को रिक्रूट करने के और इनको रिटर्न करने के। यहाँ पे बहुत हैवी टैक्सेस को इम्पोज किया गया, मतलब कि यहाँ पे जो लोकल लोग हैं उनको कॉलोनाइज करना शुरू किया ऑर्गेनाइज तरीके से इन यूरोपियंस ने। इन यूरोपियंस ने लोकल रहने वाले लोगों के ऊपर टैक्स डाला। टैक्स इतना ज़्यादा था कि लोग अपनी एग्रीकल्चर इनकम से नहीं चुका सकते थे। अगर उनको टैक्स चुकाना है तो उनको अपनी वेजेस से चुकाना पड़ता था, मतलब उनको फ्री में कुछ समय के लिए काम करना पड़ेगा तभी वो चुका पाएंगे। प्लांटेशंस में, माइंस में इन लेबर्स को काम कराया जाने लगा। फिर आपको पता है कि पिताजी मर गए तो पिताजी की प्रॉपर्टी बेटे को मिल गई, उसके बाद बेटे को लैंड मिल जाएगा।
इनहेरिटेंस राइट को यहाँ पे यूरोपियन कॉलोनाइजर्स ने बदल दिया, ठीक है ना भाई। जो पीजेंट्स लैंड्स के ऊपर टिलिंग कर रहे थे, लैंड्स के ऊपर एग्रीकल्चर कर रहे थे, एक या दूसरा बहाना पकड़ के उनको उनके लैंड से हटा दिया। फैमिली के केवल एक मेंबर को ही लैंड इनहेरिट करने की आज़ादी दी गई ताकि बाकी मेंबर्स को प्लांटेशंस में और माइंस में काम करवाया जा सके। तो मतलब अलग-अलग प्रकार से लेबर मार्केट को यहाँ पे ऑर्गेनाइज तरीके से इन यूरोपियंस ने डिस्टर्ब करने की कोशिश की। जो माइन वर्कर्स थे, अब ऑब्वियस सी बात है इस तरीके से आप डिसऑर्गेनाइज करोगे, उनकी कैटल छीन लोगे, उनके ऊपर हैवी टैक्सेस लगा दोगे, उनकी फैमिली में नॉर्म्स बदल दोगे कि भाई एक ही पर्सन लैंड को इनहेरिट कर सकता है, तो कहीं ना कहीं आप अपनी लेबर को बढ़ा लोगे। तो कहीं ना कहीं ये यूरोपियंस लेबर बढ़ाने में सक्सेसफुल हो गए। बट कुछ और भी बहुत से ऐसे फैक्टर्स थे जिन्होंने यूरोपियंस की मदद की। उसमें से एक फैक्टर था रिंडरपेस्ट, जो कि एक डिवास्टेटिंग कैटल डिजीज था। मैंने आपको बताया कि Africa में अच्छी खासी लैंड थी और अच्छी खासी कैटल थी, तो जिसके पास थोड़ी भी ज़मीन और कैटल है वो आराम से अपनी ज़िंदगी काट लेगा, उसको वेज के लिए कहीं भी काम करने की ज़रूरत नहीं है। अभी जो रिंडरपेस्ट नाम की कैटल डिजीज है ये Africa में पहुंची 1880s में, और ऑब्वियस सी बात ये आई कहाँ से थी, तो वो इन्फेक्टेड कैटल जो कि ब्रिटिश एरिया की, मतलब ब्रिटिश एशिया से जो यूरोपियंस India के अंदर घुसे, एक्चुअली में ब्रिटिश एशिया से बहुत सारे कैटल्स को लेके आया गया इटालियन सोल्जर्स। ये इटालियन सोल्जर्स जो कि ईस्ट Africa में एरिट्रिया में घुस के यूरोपियन ताकतों को सेटअप करने के लिए लड़ाई करने जा रहे थे, इन इटालियन सोल्जर्स को खिलाने के लिए इन कैटल्स को लेके आया गया। ये कैटल्स इन्फेक्टेड थी। जब ये कैटल्स इन्फेक्टेड थी, इन्होंने वहां की लोकल कैटल्स को इन्फेक्ट करना शुरू किया। तो Africa को ईस्ट में एंटर किया इस रिंडरपेस्ट नाम की बीमारी ने, और ये बहुत वाइल्ड फायर की तरह फैलने लगी। ऑब्वियसली बात है ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं था, बट कैटल टू कैटल फैलने लगी, वेस्ट की तरफ जाने लगी। और सोचिए Africa के मैप में इसकी एंट्री हुई एरिट्रिया में, यानी ईस्ट Africa में, और ये तुरंत वेस्टर्न Africa तक पहुंच गई। यहां पे नजर आ रहा है आपको एरिट्रिया, एरिट्रिया में इसकी एंट्री हुई, ठीक है ना, और इसको वेस्टर्न कोस्ट ऑफ Africa तक पहुंचने में ज्यादा समय नहीं लगा। कहने का मतलब यह है कि ये जो पर्टिकुलर बीमारी थी, कैटल डिजीज थी रिंडरपेस्ट नाम की, ये बहुत ज्यादा इन्फेक्शियस थी और बहुत तेजी से फैल रही थी। आप देखो कि जहां जहां ये रिंडरपेस्ट नाम की बीमारी पहुंची, इसने 90% कैटल को मार दिया। और ये साउदर्न टिप ऑफ Africa यानी साउथ Africa के भी साउदर्न टिप पे तक पहुंच गई, केप ऑफ गुड होप तक ये पहुंच गए 5 साल के बाद। अब ऑब्वियस सी बात है, कैटल बहुत बड़ी तादाद में Africa में मरी, और जब कैटल मरी तो इसने अफ्रीकन लाइवलीहुड्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। देखिए पहले जो भी एग्रीकल्चरिस्ट थे, जो Africa के नेटिव लोग थे, वो थोड़े ज़मीन और कैटल के दम पे जिंदा रह रहे थे। अब कैटल बची नहीं है, ज़मीनों पे ऑर्गेनाइज तरीके से ये कॉलोनाइजर्स और यूरोपियंस कब्जा कर रहे हैं। तो अब प्लांटर्स, माइन ओनर्स और कॉलोनियल सरकारों ने मिलके सक्सेसफुली मोनोपोलाइज कर दिया बचे कुछ कैटल रिसोर्सेज को। तो बचे कुछ कैटल रिसोर्सेज कौन से एग्रीकल्चरिस्ट के पास रहेंगे, ये डिसाइड करने की ताकत अब केवल यूरोपियन पावर्स के पास थी। और अब यूरोपियन पावर्स ने सारे के सारे अफ्रीकन्स को जबरदस्ती लेबर मार्केट में घुसेड़ा।
ओके, लेबर मार्केट में कुछ लोगों को झांसा देके घुसेड़ा गया, कुछ लोगों को ज़बरदस्ती घुसेड़ा गया। मतलब कहीं ना कहीं Africa में जो लोग थे वो पीसफुली अपना आराम से रह रहे थे, उनको किसी आउटसाइड इंटरफेरेंस की मदद की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ पे यूरोपियंस ज़बरदस्ती घुसे और उन्होंने पहली बात तो उन्होंने जाके Africa में बीमारियाँ फैलाई, उसके बाद उन्होंने Africa के लोगों के वेल सेटल्ड लाइवलीहुड को भी तबाह करके रख दिया। और इस प्रकार की कहानी सिर्फ Africa में भी नहीं है, India में भी है। उसका एक बेसिक हम भी देखेंगे। हालांकि India की कहानी तो हम पहले भी स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री में डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी NCERT History को होलिस्टिक तरीके से टेकअप करना है तो यहाँ पे भी समझाऊंगा। यहाँ पे देखिए ग्राफिक बनाया गया transport to the Transvaal gold mines. यहाँ पे क्या दिखाया जा रहा है, विलगे नाम की नदी है, कहाँ पे? तो सेंट्रल साउथ Africa में पड़ती है प्रेजेंट डे। वाल नाम की नदी है साउथ Africa की। ये जो ट्रांसवाल प्रोविंस है ना साउथ Africa की, वहां पे वाल नाम की नदी है, वी डबल ए एल, इसकी ट्रिब्यूटरी है ये विलगे नदी। तो देखिए ट्रांसवाल के गोल्ड फील्ड्स तक पहुंचना है तो आपको विलगे नदी को पार करना पड़ेगा। अब जब यूरोपियंस को पता चला कि विटवाटरसरैंड नाम की जगह पे गोल्ड है, तो बस किसी भी तरीके से यूरोपियंस उस गोल्ड तक पहुंचना चाहते थे। वहां पे अलग अलग प्रकार के डिजीजेस हैं, डेथ हैं, जर्नी डिफिकल्ट है, मौत हो सकती है रास्ते में, इससे यूरोपियंस को कोई फर्क नहीं पड़ा। यूरोपियंस को यह पता चल गया कि सोना है और लालची तो थे ही, तो सोने की तलाश में निकल पड़े। 1890s तक साउथ Africa दुनिया भर के गोल्ड प्रोडक्शन का 20% प्रोडक्शन कर रहा था और इसका फायदा कौन उठा रहे थे? यही यूरोपियंस यहाँ पे फायदा उठा रहे थे। आप देखोगे एक डिपिक्शन है 1875 का, साउथ Africa के ट्रांसवाल गोल्ड माइंस में डिगर्स काम कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये डिगर्स यहाँ पे काम करते नजर आ रहे हैं और इनको ओवरसी कर रहे हैं इंस्पेक्टर्स ताकि ये लोग अपना काम बंद ना करें। माइनिंग के काम में यहाँ के जो लोकल लोग हैं इनका बहुत हद तक शोषण भी किया जाता था। फिर बात करेंगे हम लोग यहाँ पे indentured labour migration for India की। सबसे पहला समझना पड़ेगा ये इंडेंजर्ड लेबर क्या होता है। Indentured Labor होता है, Indentured Labor कहना चाहिए, इंडेंजर्ड गलत कह रहा हूँ, इंडेंचर्ड। Indentured Labor एक बॉन्डेड लेबर होता है, मतलब इससे एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया जाता है और उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इस Indentured Labor से बोला जाता है कि आपकी ये टर्म्स एंड कंडीशन से काम की, आपको इतना पैसा मिलेगा, लेकिन आपको इतने समय के लिए काम करना पड़ेगा। और ज़्यादातर क्या होता है कि इनको किसी कंट्री से हायर किया जाता है, मान लीजिए India से हायर किया गया, इनको लेके गया गया मालदीव्स में, मालदीव्स में इनसे बोला गया कि पाँच साल तक तुम काम करोगे, पाँच साल के बाद तुमको तुम्हारी कंट्री वापस भेज देंगे। इसको बोला जाता है Indentured Labor, मतलब आपकी सर्विसेज को एक लंबे टाइम पीरियड के लिए हायर कर लिया गया और आप उतने टाइम पीरियड के लिए काम करो। ज़्यादातर केसेस में Indentured Labor को जब हायर किया जाता था ना, तो उल्टे सीधे जहाँ से वो झूठ बोल के हायर किया जाता था और एक्चुअली में जो वर्किंग कंडीशंस होती थी वो बहुत अलग और बहुत एक्सप्लॉयटेटिव होती थी।
तो आप देखोगे India से indentured labour माइग्रेशन शुरू हुआ और आप यहाँ पे देखोगे कि नाइनटीन सेंचुरी का जो वर्ड था ना वो टू साइडेड निकल के आ रहा था। नाइनटीन सेंचुरी के वर्ल्ड में एक तबका तो ऐसा था, एक दुनिया तो ऐसी थी जहां पे बहुत तेज इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी, बहुत ज्यादा हाई इनकम थी। वहीं पे दूसरी दुनिया ऐसी थी जहां पे बहुत मुश्किलें, बहुत पॉवर्टी थी। एक दुनिया ऐसी थी जहां पे टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस बहुत ज्यादा थे और दूसरी दुनिया ऐसी थी जहां पे दकियानुसी रहने के तरीके, लोगों के ऊपर जोर जबरदस्ती करना, इस प्रकार की चीजें भी कॉमन थी। नाइनटीन शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी में देखा गया, उन्नीसवीं शताब्दी मतलब 1801 से लेकर 1900, हजारों की तादाद में, हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स, लाखों की तादाद में इंडियन और चाइनीज लेबरर्स को प्लांटेशन में काम करने के लिए, माइंस में काम करने के लिए, रोड और रेलवे कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में काम करने के लिए भेजा गया दुनिया भर में। और India से इस इंडेंजर्ड लेबर्स को हायर किया गया कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर। इनको कॉन्ट्रैक्ट में बताया गया कि भाई आपको हम India वापस भेज देंगे एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद। ज्यादातर क्या होता था कि इन indentured labour को बोला जाता था कि आप बाहर जाके काम करोगे, पांच साल आप बाहर जाके काम करोगे, पांच साल बाद आपको India वापस आने देंगे। ज्यादातर ये जो India से indentured labour आते थे वो उत्तर प्रदेश, बिहार, सेंट्रल India और तमिलनाडु के होते थे। ओके, ऑब्वियस सी बात है ये लोग अपना घर छोड़ के आएंगे तो कहीं ना कहीं इनको अपने घर पे मुसीबत हो रही है तभी छोड़ के आएंगे। इनके घर पे बड़ी अलग अलग प्रकार की प्रॉब्लम थी, इनकी कॉटेज इंडस्ट्रीज डिक्लाइन हो रही थी, लैंड रेंट्स बढ़ रहे थे, इनके ज़मीनों को माइंस और प्लांटेशंस के लिए खाली कर दिया गया था, तो गरीबों की लाइफ अफेक्ट हो गई थी। अपने घर पे इनके पास खाने पीने के लिए, कमाने के लिए कुछ बचा नहीं था, बहुत ज़्यादा उधारी में थे ये लोग, तो अच्छे काम के लिए माइग्रेट करने को ये लोग तैयार थे। और माइग्रेशन के समय पे भाई होता ये था कि इनको झांसे दिए जाते थे उल्टे सीधे। इनको बोला जाता था कि वहाँ वर्किंग कंडीशंस इतनी अच्छी हैं, तुमको इतना पैसा देंगे, इस प्रकार के अलग अलग झांसे दिए जाते थे। बट एक्चुअली में जब इन लोगों को काम करने के लिए जगह पे पहुंचाया जाता था, वहाँ हालात कुछ और ही होते थे। ज़्यादातर जो डेस्टिनेशंस होती थी इंडियन इंडेंचर्ड माइग्रेंट्स की, वो होती थी कैरेबियन आइलैंड्स, खासकर त्रिनिदाद, गोयाना और सूरीनाम नाम की जो जगह है, मॉरिशस आइलैंड, फिजी आइलैंड, यहाँ पे इंडियन इंडेंचर्ड माइग्रेंट्स को लेके जाया जाता था। जो तमिल माइग्रेंट्स थे वो श्रीलंका चले गए, जिसको उस समय सीलोन कहा जाता था, या मलया चले गए, प्रेजेंट डे मलेशिया। इन indentured labourers को India से उठा के India के ही आसाम के टी प्लांटेशंस में भी काम कराया गया। और इनका रिक्रूटमेंट कौन करते थे, तो बहुत सारे मिडलमैन, दलाल उस समय पे एक्टिव होते थे। इन दलाल्स को एम्प्लॉयर्स बोलते थे कि ठीक है भाई, तुम इतने वर्कर्स लेके आओगे और तुम अगर इतने वर्कर लेके आए तो हम तुमको इतना कमीशन देंगे, ठीक है ना भाई। ये दलाल जाते थे इन माइग्रेंट्स के पास, इन वर्कर्स के पास, इन वर्कर्स से झूठा मोटी बात बोलते थे। ये माइग्रेंट्स भी काफी परेशान थे, ये माइग्रेंट्स अपनी जगह पे काफी गरीबी से, भुखमरी से, ऑपरेशन से गुजर रहे थे। तो ये जो एजेंट्स थे वो इन माइग्रेंट्स को बहुत आसानी से उल्लू बना लेते थे कि हम जहां तुमको लेके जा रहे हैं वहां तुमको इतना पैसा देंगे और तुम्हें रहने के लिए ये कंडीशंस मिलेंगी, तुम ऐसे जाओगे। हर इंफॉर्मेशन इनको गलत दी जाती थी। इनको तो ये तक नहीं पता होता था कि जिस जगह पे जा रहे हैं उसके लिए एक बहुत लंबा सी वॉयेज है।
कभी कभी तो जो माइग्रेंट्स नहीं जाना चाहते थे उनको ज़बरदस्ती भी भेजा जाता था। कभी कभी घर के प्रेशर के अंदर कि घर में भाई दो बेटे हैं तो एक बेटे को भेज दिया गया कि जाओ तुम वहां जाके काम करो, रेगुलरली पैसे भेजते रहना। तो इस प्रकार की चीज़ें वहां पे कॉमन थी। नाइनटीन सेंचुरी में जो इंडेंचर वाला ये सिस्टम निकल के आया ना, ये एक नई प्रकार की स्लेवरी के फॉर्म में निकल के आया। जब ये लेबरर्स प्लांटेशन में काम करने के लिए पहुंचते थे तब वहां पे ये देखते थे कि जो चीज़ इनको प्रॉमिस करी गई है, जो चीज़ उनको बताई गई है, एक्चुअल हालात तो बिल्कुल ही खराब खराब हैं। जो लिविंग कंडीशंस थी इन इलाकों में बहुत गंदी हुआ करती थी और इन वर्कर्स के पास कोई खास लीगल राइट्स भी नहीं होते थे। लेकिन इन वर्कर्स, देखिए हर इंसान के अंदर, हर ह्यूमन बीइंग के अंदर एक नेचुरल टेंडेंसी होती है अपने आप को बचाने की। जब इन लेबरर्स को पता चला कि भाई हमारे उल्लू बनाया गया है, हमें बेवकूफ़ बनाया गया है, तो इन्होंने भी अपने आप को बचाने के तरीके ढूंढे। ये जंगलों में भाग गए। कहीं ना कहीं इन्होंने अपने आप को आज़ाद कराने की कोशिश की। बहुत सारे लोग भागने में सफल हो गए, कहीं और जाके सेटल हो गए। जो लोग पकड़े गए भागने के बाद उनको सीवियर पनिशमेंट दिया गया। फिर जो लोग से ज़बरदस्ती काम करवाया जा रहा था उन्होंने अपने कुछ इंडिविजुअल और कलेक्टिव सेल्फ एक्सप्रेशन के तरीके निकाले। जो लोग India से पकड़ के लेके गए थे, या तो वो हिंदू थे या वो मुस्लिम थे, तो इन्होंने क्या किया कि त्रिनिदाद में एनुअल मुहर्रम जो प्रोसेशन होता है ना, इसको एक कार्निवल में बदल दिया, होसे कार्निवल। और इस होसे कार्निवल में सारे रेसेस और रिलीजन्स के लोगों ने पार्टिसिपेट किया। कुल मिला के एक रायोटस कार्निवल बन गया। रायोटस कार्निवल मतलब कि इसमें एक भीड़, एक मॉब सा बन गया है, जो मॉब काफी वायलेंट हो गया है, जो कि कहीं ना कहीं अथॉरिटी को पुश बैक कर रहा है। तो भले ही ये कार्निवल मुहर्रम प्रोसेशन में बना, बट इसमें सारे धर्म के लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्योंकि सारे धर्म के लोग अपनी हालात से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो एक और रिलीजन बना, प्रोटेस्ट रिलीजन, जिसका नाम था रास्ताफेरियनिज्म। जब रास्ताफेरियनिज्म के बारे में आप विकीपीडिया में पढ़ोगे तो ये एक नए प्रकार का रिलीजन था। एक्चुअली में हो क्या रहा था दोस्तों कि एक नई जगह पे इंडियंस पहुंच गए थे। ये इंडियंस भी India के अलग अलग इलाकों से पहुंचे थे। कोई तमिलनाडु का था, कोई यूपी का था, कोई राजस्थान का था। तो India के अलग अलग इलाकों में वैसे भी अलग अलग कल्चर है। ये अलग अलग कल्चर वाले, अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग एक बिल्कुल ही नई जगह पे पहुंच गए हैं। इनकी अलग कल्चरल प्रैक्टिसेस है, अलग रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं। तो एक मिक्स सा बन के आया। उस मिक्स को कहीं ना कहीं आप रास्ताफेरियनिज्म भी बोल सकते हो। ये मिक्स और भी बहुत प्रकार से सामने आएगा। रास्ताफेरियनिज्म का जो कॉन्सेप्ट था, इसको Jamaican reggae star Bob Marley ने फेमस किया था। तो कैरेबियन में जो इंडियन कम्युनिटी है, इस इंडियन कम्युनिटी में कैरेबियन में दूसरी जगहों से लाए गए माइग्रेंट्स के साथ भी कहीं ना कहीं एसिमिलेशन किया और अपना एक नई फॉर्म वहां पे डेवलप करी।
कैरेबियन की अगर आप बात करो तो त्रिनिदाद और गुयाना में चटनी म्यूजिक नाम के से एक म्यूजिक फेमस है। ये भी आप कह सकते हो कि पोस्ट इंडेंचर एक्सपीरियंस से चटनी म्यूजिक निकला है। तो कुल मिला के इन जगहों पे कल्चरल फ्यूजन हो रहा था। अलग अलग दुनिया के अलग अलग हिस्सों से आए गए लोग एक ग्लोबलाइज्ड वर्क के अंदर, जहाँ पे वो अलग अलग दिमाग के हैं अलग अलग जगहों पे हैं, वो अपने ओरिजिनल करेक्टरिस्टिक्स को भूल जाएंगे और मिक्स होके एक नए प्रकार का एसिमिलेटिव कैरेक्टर यहाँ पे बनाते हुए नजर आएंगे। यहाँ पे एक फोटो है अर्ली नाइनटीन सेंचुरी की इंडियन इंडेंचर्ड लेबर्स हैं जो कि कोकोआ प्लांटेशन में काम कर रहे हैं त्रिनिदाद में। फिर यहाँ पे आप देखिए इंडेंचर्ड लेबर्स की फोटोग्राफ दिख रही है आइडेंटिफिकेशन के लिए। इनकी फोटोग्राफ के सामने आपको इनका नंबर दिख रहा है। जो एम्प्लॉयर्स होते थे ना, उनको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था कि इन इंडेंजर्ड लेबर्स के नाम क्या है, वो बस इनके नंबरों को याद रखते थे, ठीक है ना। फिर आप देखोगे कि इन इंडेंजर्ड लेबर्स को पाँच साल के लिए, सात साल के लिए, दस साल के लिए अपने कॉन्ट्रैक्ट पे ले जाया गया। अब जब इनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता था तो बहुत कम ही ऐसे लोग थे जो कि India वापस आते थे, ज़्यादातर लोग वहीं बस गए। आज की डेट में मॉरिशस में और दुनिया भर के दूसरे जगहों पे जहाँ पे भी प्लांटेशन थे, इंडियन मूल के लोग बसे हुए हैं। कुछ लोग कुछ समय के लिए India वापस आ भी गए तो फिर से अपने इस नए प्लेस ऑफ कह सकते हो रेजिडेंस पे लौट जाते थे। और इन सब चीज़ों को Nobel prize winning writer N V S Naipaul ने अपनी राइटिंग्स में बहुत अच्छे तरीके से दिखाया है। अब आप बोलोगे वी एस नायपॉल कौन है, तो उनका नाम है विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल टीसी। इनको वी एस नायपॉल भी बोला जाता है, ठीक है ना। ये त्रिनिदाद और टोबैगो बॉर्न ब्रिटिश राइटर हैं वर्क्स ऑफ फिक्शन के। तो फिक्शन पे और नॉन फिक्शन पे इन्होंने काफी कुछ लिखा है। ये एक ब्रिटिश राइटर हैं जिनका जन्म त्रिनिदाद और टोबैगो में हुआ था। तो चूंकि त्रिनिदाद और टोबैगो में ये रहे हैं तो वहां की कंडीशंस के बारे में इनको काफी कुछ पता है। फिर कभी-कभी अगर आपने पहले क्रिकेट फॉलो किया हो तो कुछ वेस्ट इंडियन क्रिकेटर्स के नाम है, जैसे कि शिव नारायण चंद्रपॉल, राम नरेश सरवन। ये नाम थोड़े-थोड़े सुने-सुने लगते हैं। क्यों सुने-सुने लगते हैं? थोड़े इंडियन जैसे लगते हैं। उसका रीजन ये है कि शिव नारायण चंद्रपॉल, राम नरेश सरवन, ये उन्हीं लोगों के, उन्हीं इंडियंस के डिसेंडेंट्स हैं जो कि इंडेंजर्ड लेबरर्स की तरह इन जगहों पे काम करने के लिए गए थे। नाइनटीन हंड्रेड्स आते आते आप देखोगे कि जो India के नेशनलिस्ट लीडर थे, जो हमारे नेशनल मूवमेंट को लीड कर रहे थे, फ्रीडम मूवमेंट को लीड कर रहे थे, उन्होंने इंडेंजर्ड लेबर माइग्रेशन के अगेंस्ट बोलना शुरू कर दिया। उन्होंने बोला कि जो इंडेंजर्ड लेबर माइग्रेशन की प्रथा है ये लोगों के प्रति काफी गलत है, क्रूअल है। आसाम के लेबरर्स की हालत सबको पता थी। देखिए जो मालदीव्स, मॉरिशस और बाकी जगहों पे चले गए उनकी हालत तो उतनी नहीं पता चल पाती थी, बट आसाम के प्लांटेशंस में हालात बहुत ज़्यादा खराब थे। उसके चलते हमारे नेशनलिस्टिक जो लीडर्स थे उन्होंने बोला जाने लगा इस इंडेंजर्ड लेबर सिस्टम को खत्म करो, और उन्नीस सौ इक्कीस में इसको खत्म कर दिया गया।
जो डिसेंडेंट्स थे इन इंडियन इंडेंचर्ड वर्कर्स के, जो बाकी दुनिया में काम कर रहे थे, उनको एक और नाम दिया गया जिसका नाम था कुलीज। और आज की डेट में जो कुलीज हैं वो कैरेबियन आइलैंड्स में एक माइनॉरिटी बन के उभरे हैं। हालांकि अब इनके पास सारे डेमोक्रेटिक राइट्स हैं, ये वहीं के ओरिजिनल इनहेबिटेंट बन गए हैं, बट इनको उस समय पे कुलीज कहा जाता था, जो कि एक गलत नाम है। और कहीं ना कहीं इन लोगों के साथ क्या अत्याचार किया है, क्या शोषण हुआ है, इसको कहीं ना कहीं नायपॉल जी ने अपनी नॉवेल्स में दिखा रखा है। ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जो कि एक Indentured Labor से उस समय पे साइन कराया जाता था। तो यहाँ पे वीडियो खत्म कर रहा हूँ, जल्दी अगली वीडियो में आपसे मिलूंगा।